एक किसान परमात्मा से बड़ा नाराज हो गया। कभी बाड़ आ जाता, कभी सूखा पढ़ जाता, कभी धूप बहुत तेज हो जाता, तो कभी ओले पढ़ जाता, हर बार कुछ ना कुछ कारण से उसकी फसल थोड़ी खराब हो जाया करता था। एक दिन बड़ा तंद आकर उसने परमात्मा से कहा, देखिए प्रभुप आप परमात्मा है, लेकिन लगता है आपको खेती बाड़ी की ज्यादा जानकारी नहीं है, एक प्रार्थना है कि एक साल मुझे मौका दीजिए, जैसा मैं चाहू वैसा मौसम हो, फिर आप देखना म कैसे अन के भंडार भर दूँगा, परमात्मा मुस्कुराए और कहा ठीक है, जैसा तुम कहोगे वैसा ही मौसम दूँगा, मैं दखल नहीं करूँगा, समय के साथ फसल बढ़ी और किसान की खुशी की कोई ठिकाना नहीं रहा, क्योंकि ऐसी फसल तो आज तक नहीं हुई थ किसान ने गेहों की फसल बोई, जब धूप चाही तब धूप मिली, जब पानी तब पानी, तेज धूप, ओले, बाढ़, आंधी तो उसने आने ही नहीं दी, समय के साथ फसल बढ़ी और किसान की खुशी भी, क्योंकि ऐसी फसल तो आज तक नहीं हुई थी किसान ने मन ही मन सोचा अब पता चलेगा परमात्मा को, कि फसल कैसे करते हैं, बेकार ही इतने बरस हम किसानों को परेशान करते रहें फसल काटने का समय भी आया, किसान बड़े गर्व से फसल काटने गया, लेकिन जैसे ही फसल काटने लगा, एकदम से छाती पर हाथ रख कर बैठ गया गेहु की एक भी बाली के अंदर गेहु नहीं था, सारी बालिया अंदर से खाली थी, बड़ा दुखी होकर उसने परमात्मा से कहा, प्रभु ये क्या हुआ तब परमात्मा बोले, ये तो होना ही था, तुमने पौधों को संधर्ष का जरा साभी मौका नहीं दिया ना तेज धूप में उनको तपने दिया, ना आंधी ओलों से जूचने दिया, उनको किसी प्रकार की चनौती का एहसास जरा भी नहीं होने दिया इसी लिए सब पौधे खोखले रह गए, जब आंधी आती है, तेज बारिश होती है, ओले गिरते है, तब पोधा अपने बल से ही खड़ा रहता है, वो अपना अस्तित्व बचाने का संधर्ष करता है और इस संधर्ष से जो बल पैदा होता है, वो ही उसे शक्ती देता है, उर्जा देता है, उसकी जीवटता को उभारता है, सोने को भी कुंदन बनने के लिए आग में तपने, हथोड़ी से पिटने, गलने जैसी चनोतियों से गुजरना पड़ता है, तब ही उसकी स्वर्ण माभा, उभरती है, उसे अनमोल बनाती है, उसी तरह जिंदगी में भी अगर संधर्ष ना हो, चुनोति ना हो तो आदमी खोखला ही रह जाता है, उसके अंदर कोई गुण नहीं आ पाता, ये चुनोतिया ही है, जो आदमी रूपी तलवार को धार देती है, उसे सशक और प कतिभाशाली बनना है, तो चुनोतिया तो स्वीकार करनी ही पड़ेंगी, अन्यथा हम खोखले ही रह जाएंगे, अगर जिन्दगी में प्रखर बनना है, कतिभाशाली बनना है, तो संधर्ष और चुनोतियों का सामना तो करना ही पड़ेगा, कहानी अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक, शेर, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, धन्यवाद